भरोसे से लोगों को ताकत मिलनी चाहिए, लोग बंधने नहीं चाहिए, ये चीजें तो ऐसी उम्मीदें पैदा कर देंगे, जिनें कोई इंसान पूरा नहीं कर सकता, तो भरोसे के नाम पर लोगों को जंजीरों में मत बांधिये, भरोसे से लोगों को आजादी मिलनी चाहि अगर आप बेवकूफ हैं तो आप जो मर्जी आए कर सकती है आपको यह समझना होगा कि भरोसे का मतलब यह नहीं है कि दूसरे को वैसा ही बरताव करना पड़ेगा जैसे आप उनसे उम्मीद करते हैं भरोसा यानि वो चाहे जो भी करें आपको कोई दिक्कत नहीं है अगर आपका रिष्टा ऐसी जगह पर पहुँच गया है तो वरना भरोसे जैसे बड़े शब्द का इस्तमाल मत कीजे अगर भरोसे का मतलब है कि उन्हें वही करना चाहिए जो आप उमीद करते हैं तो आपका भरोसा एक तरह की जेल है भरोसे से लोगों को ताकत मिलनी चाहिए लोग बंधने नहीं चाहिए तो आपके हिसाब से भरोसा यानि लोग वैसे ही बने रहें जैसा आप चाहते हैं देखे ये भरोसा, विश्वास घात, फ़राना धिमका चीजें इन फालतू चीजों में मत पढ़िए बस अपनी समझ का इस्तिमाल कीजिए देखे ये लोगों की सबसे बड़ी गलती है उन्होंने हमेशा आपको अच्छा बनने के लिए कहा अगर आप अच्छे बन गए तो आप सभी से ऐसी उमीदें लगा बैठते हैं देखे सबसे पहले लोगोंने आपको बताया कि भगवान अच्छे हैं भगवान करुणा हैं, भगवान प्रेम हैं, भगवान कितना कुछ हैं छोड़ियो वो सब चीज़ें जो लोगोंने कही हैं मानलीज़े कि आपने ये सब बगवास किसी से सुनी ही नहीं आपने इस्त्रिष्टी पर ध्यान दिया है, आपने एक फूल को गौर से देखा है, एक चीज है जो आप देख सकते हैं, कि जिसने भी ये सब कुछ बनाया है, उसमें जबर्दस बुद्धी है, है न? हाँ या न? चलि फूल जैसे प्यारी चीज को छोड़िए, आप बस एक चीटी पर ध्यान दीजे, जो जमीन पर रेंगती है, इसको जैसे बनाया गया है, वो जबर्दस बुद्धी है, है की नहीं है? हाँ या न? पर किसी ने आपसे नहीं का कि भगवान बुद्धी है, अगर उन्होंने आपसे कहा होता कि भगवान बुद्धी है, तो हमारे पा ऐसी उम्मीदें पैदा होंगी, जिनें कोई भी इंसान पूरा नहीं कर सकता, और बस, स्ट्रगल होंगे, लगातार टकराव होंगे, भरोसा यानि, मुझे किसी पर भरोसा है मतलब, वो जो भी कर रहे हैं, मुझे उन पर भरोसा है, नहीं, मुझे उन पर भरोसा है, यानि उन्हें वही करना चाहिए, जो मैं उनसे करने के उम्मीद करता हूँ, ये भरोसा नहीं है, ये एक तरह की सॉफ्ट जेल है, ये अभी शाद भारत में नहीं आया है, पर बाकी हर जगा, वहाँ पर कुत्तों की चेन की जगा, एलेक्ट्रानिक कॉलर बांथे जा रहे हैं, चेन नहीं है, कुत्ता वहीं रहता है, वो कभी बाउन्डरी से बहार नहीं जाता, क्योंकि अगर वो बाउन्डरी से बहार गया, तो उसे करन्ट लगेगा, अमेरिका में बहुत आम हो गया है कुता बस बगीचे में गोमता है, कहीं नहीं भागता न कोई बाल है नहीं जंजीर पर कुता बहार नहीं भागेगा क्योंकि जैसे ही वो बहार जाएगा आप आप ऐसे मूग क्यों बना रहे हैं अगर आप उसे पार करेंगे तो परेशानी हो जाएगी तो वो भरोसे के नाम पर इसी बाउंडरी की बात कर रही है आप उसे पार करेंगे तो बड़ी मुश्किल होगी तब भरोसे के नाम पर लोगों को जंजीरों में मत बांधिये अगर आपको वाकई किसी पर भरोसा हो, तो चाहे वो जो भी करें, शायद वैसा जिन्दिगी की अपनी समझ से कर रहे हो हर कोई अपनी बुद्धी और अपनी समझ के हिसाब से काम कर रहा है, है न? अभी इस वक्त शायद वो इतना ही कर पाने लायक हो अगर आप उन्हें और जादा विक्सित कर सकें, तो बहुत बड़ी है अगर आप नहीं कर सकें, तो आपको देखना चाही कि क्या करना है पर भरोसे जैसे शब्द निकाल कर मत लाइए भरोसे से लोगों को कैदी नहीं बनाया जाना चाहिए भरोसे से लोगों को आजादी मिलनी चाहिए